wazirx में ट्रेडिंग करते वक्त जिन बातों का आपको पता होना चाहिए वो सारी बातें आज की इस वीडियो में आपको पता चलने वाली हैं। हम इस वीडियो के अंदर wazirx trading का जो प्रोसीजर है वो स्टेप बाय स्टेप देखने वाले, एक एक पॉइंट्स को ध्यान से देखने वाले हैं। तो देखते हैं। तो अगर सबसे पहले तो आपको पता ही है कि आपको wazirx में अगर ट्रेडिंग वगैरह करनी है तो I N R deposit करना पड़ेगा। सिंपली मैं आपको यहाँ पे फंड्स पे जाके दिखाता हूँ। तो मैंने यहाँ पर सौ रुपये कर लिए हैं, ठीक है। सौ रुपये एकदम आसान नंबर है, तो इससे हमें पता चल जाता है परसेंटेज वगैरह का भी सब कुछ। तो सौ रुपये मैंने डाल लिए हैं और यहाँ पर डब्ल्यू आर एक्स जो कि wazirx का अपना टोकन है, wazirx token, वो भी है मेरे पास तिहत्तर रुपये के, सेवेंटी थ्री रुपीज़ के। तो आप यहाँ देख सकते हैं total portfolio one hundred seventy three rupees point zero nine पैसे मेरे पास पोर्टफोलियो ये है मेरा यहाँ पर प्रॉपर। तो ये है wazirx की होम स्क्रीन। आप wazirx को अगर इस्तेमाल करते हैं तो आपको पता ही होगा, नहीं तो आपको detail by step by step पता चलने ही वाला है। तो देखो, क्विक बाय का ये जो ऑप्शन होता है इसमें आप अगर जाते हो तो आप डायरेक्ट I N R से कोई सी भी crypto यहाँ पर खरीद सकते हो, ठीक है। मान लेते हैं ये bitcoin है, तो आप यहाँ पर इस पर क्लिक करके सीधा करंट बैलेंस से अपने रुपीज़ में यहाँ पर खरीदते हो bitcoin को, और सेल करने का ऑप्शन यहाँ पर आपको ऊपर देखने को मिल जाता है, तो आप सेल कर सकते हो। क्विक बाय से आप डायरेक्ट I N R से यहाँ पर इन्वेस्टमेंट कर सकते हो। लेकिन अगर आपके पास I N R नहीं है या फिर यू एस डी टी है या फिर bitcoin है या कोई दूसरी cryptocurrency है बेसिकली, तो आपको यहाँ पर एक्सचेंज पे क्लिक करना पड़ता है। इस पे एक्सचेंज पे क्लिक करके ये I N R, ये यू एस डी टी, ये डब्ल्यू आर एक्स, ये बी टी सी और ये पी टू पी, तो इन सब का मतलब यहाँ पर होता है, ये जो I N R है इसका मतलब है कि यहाँ पर ये सारी जो crypto करेंसीज हैं उन्हें आप खरीद सकते हो I N R दे करके, ठीक है। अपने जो रुपीज़ हैं आपके पास, जो मेरे पास यहाँ पर I N R है हंड्रेड रुपीज़, मैं उसको यहाँ पर ट्रेड कर सकता हूँ। ये लिखा भी हुआ है यहाँ पर U S D T slash I N R, तो मेरे पास I N R से मैं यू एस डी टी यहाँ पर खरीद सकता हूँ। लेकिन अगर मेरे पास यू एस डी टी है, मतलब मेरे पोर्टफोलियो में यू एस डी टी है, I N R नहीं है, तो मैं यहां पर क्लिक करूंगा और मैं bitcoin और ये जितनी भी crypto करेंसीज हैं इन सबको यू एस डी टी की फॉर्म में खरीद सकता हूं, मतलब यू एस डी टी देकर ये cryptocurrency खरीद सकता हूं। और ये डब्ल्यू आर एक्स मतलब wazirx token अगर मेरे पास है, जो कि मेरे पास सेवेंटी थ्री रुपीज़ के हैं, मैंने आपको यहाँ दिखाया था सेवेंटी थ्री रुपीज़, तो मैं यहाँ पर अपने wazirx token से ये crypto करेंसीज खरीद सकता हूँ, wazirx token देकर वो crypto खरीद सकता हूँ। ये bitcoin, अगर सेम वही मेरे पास bitcoin है, जितने भी bitcoin है, मतलब ज़रूरी नहीं कि पूरा एक bitcoin हो या पूरे दो bitcoin हो, पचास साठ लाख रुपए की इन्वेस्टमेंट हो, नहीं, जितने भी पॉइंट्स में जितने भी bitcoin है मेरे पास, सौ रुपये दो सौ रुपये जितने के भी, तो मैं उनसे वो प्रोसीजर भी अभी हम देखने वाले हैं, तो उसको देकर मैं यहाँ पर कोई सी भी crypto खरीद सकता हूँ। और यहाँ पर फायदे की चीज़ें दो तीन ऑप्शन जो आपको पता होने चाहिए, जो ध्यान में रखने चाहिए। प्राइस, अगर आपको कोई ऐसी crypto चाहिए जिसका प्राइस बहुत ज़्यादा है, सबसे ज़्यादा जिसका प्राइस है, या फिर सबसे ज़्यादा से कम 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 प्राइस में cryptocurrency ऑर्डर में चाहिए, तो आपको यहाँ पर सिंपली क्लिक कर देना है। और यहाँ पर सबसे ज़्यादा जिसका प्राइस है crypto का वो bitcoin है, और फिर उसके बाद ये अर्न यर्न कॉइन जो भी होता है, ये ये पेसॉक्स गोल्ड ये जो कॉइन है, इथेरियम, उस हिसाब से लिस्टिंग हो जाएगी, जिसमें सबसे ज़्यादा प्राइस होगा वो सबसे ऊपर, उससे कम, उससे कम, उससे कम। और फिर दोबारा अगर इसको हम क्लिक कर देंगे तो सबसे कम प्राइस वाली crypto, उससे ज़्यादा प्राइस, उससे ज़्यादा प्राइस, उससे ज़्यादा प्राइस, ठीक है। तो ये चीज़ है। और चेंज पे अगर आप यहाँ पे क्लिक कर दोगे तो चौबीस आवर्स के अंदर जिसके अंदर सबसे ज़्यादा चेंज हुआ, मतलब सबसे ज़्यादा या तो ऊपर गई या तो सबसे ज़्यादा नीचे आई, तो वो यहाँ पर दिखाएगा चौदह परसेंट। ये जो सिंथेटिक्स सिंथेटिक्स नेटवर्क टोकन है दो सौ चौदह रुपये का है, ये चौदह परसेंट ऊपर गया है ये चौबीस घंटों के अंदर। तो जिसके अंदर चेंज सबसे ज़्यादा हुआ वो ऐसे घटते क्रम में दिखाएगा। और अगर इसको दोबारा टच कर दोगे तो जो सबसे ज़्यादा नीचे, क्योंकि चेंज का ऑप्शन का मतलब ही यही है, या तो चेंज हुआ सबसे ज़्यादा ऊपर गया या नीचे गया, तो उसी क्रम में ये आ जाएगा। तो ये माजरा होता है यहाँ पर ट्रेडिंग का। अब मेरे पास जैसे I N R है, ठीक है, मेरे पास फंड्स में सौ रुपये के I N R है, wazirx हैं सेवेंटी थ्री रुपीज़ के, सेवेंटी टू रुपीज़ के, ठीक है। तो मैं यहाँ पर खरीदना चाहता हूँ I N R से कोई सी भी cryptocurrency, मान लेते हैं इसको मैं bitcoin ही खरीदता हूँ, ठीक है। bitcoin खरीदना है तो उस पर मुझे सिंपली क्लिक कर देना है और ये सारी चीज़ें मुझे यहाँ पर wazirx दिखाता है। इन्फो सबसे पहले तो bitcoin के बारे में ये थोड़ा बहुत दिखाता है, या bitcoin का जो प्राइस चल रहा है वन डे में कितना क्या गया, पाँच मिनट के अंदर इसके प्राइस में क्या डिफरेंस आया, क्या हुआ क्या नहीं हुआ, वो सब चीज़ें दिखाता है। हालांकि कंटिन्यूसली अपडेट नहीं होता क्योंकि यहाँ पर एकदम से चीज़ें अपडेट करने के लिए पाँच छः मिनट का टाइम लगेगा। पाँच मिनट में अगर कोई चेंज आपको देखना है तो बेसिकली पाँच मिनट तो आपको वेट करना पड़ेगा। तो ऐसा है माजरा, यहाँ पर ये चीज़ें दिखाता है bitcoin, I N R, order book, यहाँ पर ये सारी ट्रेडिंग दिखाता है कितने क्या ऑर्डर्स लिए गए, bitcoin के कितने ऑर्डर्स दिए गए। यहाँ पर ये ट्रेडिंग दिखाता है कितने प्राइस में कितने वॉल्यूम पे bitcoin को ट्रेड करा गया, मतलब टाइम के हिसाब से। ये सोलह सोलह छियालीस सोलह बज के छियालीस, मतलब ये पूरा ट्वेंटी फोर आवर्स के टाइम जोन के साथ चलता है पूरे वर्ल्ड के हिसाब से। तो सोलह का मतलब यहाँ पर हो जाता है चार, बेसिकली सोलह का मतलब चार बज गए। तो यहाँ पर मेरा टाइम भी घड़ी में चार ही बज रहा है, चार बज के सैंतालीस मिनट। तो चार बज के छियालीस मिनट पच्चीस सेकंड पे bitcoin की ट्रेडिंग हुई है, जो कि तेईस लाख पचास हज़ार बारह रुपये पे हुई है और इतने वॉल्यूम पे हुई है। वॉल्यूम मतलब पूरी crypto मार्केट में जितना bitcoin होल्ड करता है उसे वॉल्यूम कहते हैं, जितनी जगह bitcoin घेरता है उसे कहते हैं। तो ये सब ट्रेडिंग हिस्ट्री है जो भी है, ये ट्रेडिंग हिस्ट्री बेसिकली wazirx की या फिर ये वर्ल्ड वाइड दिखाता है। तो बाय पे आपको क्लिक करना है सिंपली, और यहाँ पर आप देख सकते हैं यहाँ पर डायरेक्ट इसको बाय करने का कोई ऑप्शन नहीं होता, लिमिट का ऑप्शन हमें यहाँ पर मिलता है। यहाँ पर डायरेक्ट अगर आप क्विक बाय करना चाहते हैं तो तो आप यहाँ पर क्विक बाय पे क्लिक करके bitcoin पे क्लिक करके और यहाँ पर डायरेक्ट क्विक तुरंत ही बाय कर सकते हैं। नहीं तो आप अगर एक्सचेंज वाले ऑप्शन पे जाके bitcoin को बाय करते हैं तो आपको लिमिट ऑर्डर, लिमिट ऑर्डर का मतलब भी आपको पता होना चाहिए कि अगर आप पर्टिकुलर प्राइस के ऊपर bitcoin को बाय करना चाहते हो, मतलब उस प्राइस पे जब bitcoin पहुंचे तब मेरी बाइंग हो, तब जाके आप इस चीज को इस्तेमाल कर सकते हो। नहीं लिमिट ऑर्डर ऑप्शन और ये स्टॉप लिमिट का ऑप्शन, इसको हम थोड़ा सा और डिटेल में अगर आप कहोगे तो मैं पूरी वीडियो बना दूंगा डिटेल्ड में एकदम, तो वो आपको और सही से समझ में आ जाएगा। अभी हम थोड़ा जल्दी जल्दी देख रहे हैं। क्विक बाय पे जब आप क्लिक करते हो तो आप डायरेक्ट यहाँ पर उसी सेम प्राइस पे जिस पे bitcoin चल रहा है उसी पे सौ रुपये, जैसे मैं चाहूँ करंट बैलेंस अपना पूरा हंड्रेड परसेंट यहाँ पर प्रीव्यू कर सकता हूँ और बाय कर सकता हूँ। लेकिन अगर मैं एक्सचेंज पे करना चाहता हूँ तो यहाँ पर ये वाला ऑप्शन होता है, इस तरीके से मैं पूरा चाहूँ तो हंड्रेड परसेंट ले लूँ और मुझे मिलेंगे I N R जो अट्ठानवे रुपये के, बेसिकली अंठानवे रुपये, सौ रुपये मैं अगर अपने पूरे भी दूंगा तब भी जाके अट्ठानवे रुपये के ही मुझे मिलेंगे, क्योंकि जो फीस एंड चार्जेस वो जो भी होता है वो लेके फिर मैं बाय पे क्लिक करूँगा तो ये बाय हो जाएगा। यहाँ पर सेल करना चाहूँ सेल भी हो जाएगा। तो क्विक बाय पे हम जाके एक बार bitcoin को खरीद ही लेते हैं और देखते हैं क्या माजरा है। हंड्रेड परसेंट पूरा करके प्रीव्यू bitcoin बाय पे मैं करूँ तो यहाँ पर असली झटका लगने वाली चीज़ देखने को मिलती है। एट प्राइस, इस प्राइस पे मुझे bitcoin खरीदना पड़ रहा है यहाँ पर, जबकि इसका प्राइस चल रहा है, ये देखो एक सेकंड, एक्सचेंज एक्सचेंज पे इसका प्राइस कुछ और चल रहा होता है हमेशा, और क्विक बाय पे मतलब एक्चुअली में bitcoin का जो प्राइस है वो कुछ और चल रहा होता है। ये प्राइस चल रहा है bitcoin का, लेकिन एक्सचेंज पे कुछ और प्राइस चल रहा होता है। तो ये भी एक चीज़ होती है जिसका मैंने ध्यान नहीं दिया था, अब देखने को पड़ रही है, अब देखने में आ रही है ये चीज़। तो bitcoin का प्राइस यहाँ पर कुछ और, bitcoin का प्राइस यहाँ पर चल रहा है तेईस लाख उनसठ उनहत्तर सॉरी तेईस लाख उनहत्तर हज़ार, बेसिकली तेईस लाख सत्तर हज़ार के आसपास। तो मैं अगर bitcoin को बाय करना चाहता हूँ यहाँ पर क्लिक करके हंड्रेड परसेंट प्रीव्यू बाय, तो इसका इसी प्राइस पे मैं खरीद लूँगा इस bitcoin को, और अमाउंट मुझे मिलेगा इतना, और टोटल नाइन्टी फोर रुपीज़ का। ये देख सकते हो आप, fees, maker fee zero point two percent, taker fee zero point two percent और इंक्लूडेड टैक्स, टैक्स पहले ही काटा जा रहा है, वो टैक्स वगैरह कट कटा के उसके बाद तो यहाँ पर आपको देखने को मिल जाता है जब आप क्लिक करते हो टैक्स ट्रेडिंग विड्रॉल फीस जो भी है, एक जुलाई से टी डी एस लग रहा है जो कि आपको पता ही है, और पाँच परसेंट एक्सेप्शनल केसेस में भी टी डी एस लग रहा है, वो पूरा गवर्नमेंट का है जो भी है। टी डी एस आप रिक्लेम कर सकते हो अपना I T R file करते समय, वो सब है। और डिपॉजिट फीस है, ये crypto की डिपॉजिट फीस है यहाँ पर जो भी ये दे रखी है, आपकी I N R की डिपॉजिट फीस नहीं है, crypto की डिपॉजिट और विड्रॉल फीस है। ट्रेडिंग फीस में आप अगर आप यहाँ पर जाते हो तब आपको देखने को मिलता है कि बाय करते समय आपको zero point two percent, zero point two percent, sell करते समय भी zero point two percent, zero point two percent, यानी कि ज़ीरो पॉइंट फोर परसेंट आपकी फीस जाती है हर बार में। तो आपको यहाँ पर सौ रुपये के bitcoin खरीदते समय चौरानवे रुपये के सिर्फ bitcoin मिलते हैं, जो कि पेनफुल है, सीने में दर्द देने वाली बात है। कोई बात नहीं, स्लाइड टू कन्फर्म पे अगर मैं क्लिक कर दूँ तो मेरे यहाँ पर bitcoin खरीद चुके हैं। और एक सेकेंड, हाँ, तो मेरे यहाँ पर bitcoin चौरानवे रुपए के खरीद चुके हैं, जिसमें कि पाँच रुपए मेरे अभी भी I N R में बचे हैं। तो ये चीज़ हमें यहाँ पर ध्यान रखनी है। मैं सॉरी गलती से गलत बात बोल गया, बेसिकली मेरे यहाँ पर जो पूरे bitcoin खरीदे गए थे उसमें पाँच रुपये अभी भी बचे हैं, तो इसका मतलब मेरे को लूटा नहीं गया। जो मैं सोच रहा था कि मुझे लूट लिया गया, ऐसा नहीं हुआ, लूटा नहीं गया है। मेरे से proper zero point four percent की फीस ली गई और उसके बाद चौरानवे रुपये के bitcoin मेरे खरीद गए। उसके बाद मेरे पाँच रुपये यहाँ पर बच भी गए, जिसमें कि मैं कह सकता हूँ ज़ीरो पॉइंट फोर परसेंट जो भी होता है, ज़ीरो पॉइंट फोर परसेंट उतना मेरा लगा है, बाकी पाँच रुपये यहाँ बचे हैं। तो लूट मार जैसा कोई काम नहीं है यहाँ पर, सही है। जो कि मैं अभी बोल रहा था कि गलत है या जो भी है, तो वो मैं अभी माफ़ी मांगता हूँ।
गलती हो गई थी मेरे से, यहाँ पर अब जाके पाँच रुपये मेरे यहाँ पर बच गए हैं और bitcoin में चौरानवे रुपये की इन्वेस्टमेंट हो चुकी है। तो अब अगर हम एक्सचेंज पे जाके देखें और इसको जैसे wazirx मेरे पास हैं कुछ सेवेंटी टू रुपीज़ के आसपास, तो एक्सचेंज से अगर हम wazirx के बदले कोई crypto खरीदना चाहें, मान लेते हैं हम bitcoin ही खरीदते हैं, बी टी सी। एक सेकेंड, यहाँ पर जैसे प्राइस को ऐसे कर देते हैं तो bitcoin हम खरीद ही नहीं सकते, wazirx से bitcoin नहीं खरीद सकते। खैर इथीरियम खरीद के देखते हैं। इथीरियम पे क्लिक करना है, बाय पे क्लिक करना है और लिमिट और स्टॉप लिमिट लोएस्ट प्राइस पे इस पे क्लिक कर देना है और टोटल हंड्रेड परसेंट जो भी है उसको कर देना है और बाय पे यहाँ पर क्लिक कर देना है और फिर T D S on crypto trades, T D S तो लगना ही है जो भी है, गॉट it. और उसके बाद मेरी यहाँ पर आप देख सकते हैं एट प्राइस इथीरियम मैं खरीद रहा हूँ wazirx टोकन को देकर, ठीक है, जो मेरे पास है सेवेंटी थ्री रुपीज़ के कुछ। तो आफ्टर टी डी एस मुझे यहाँ पर टी डी एस तो देना ही पड़ रहा है। टोटल फाइव पॉइंट एट wazirx मेरे जा रहे हैं चौंसठ रुपये के, जबकि मेरे पास हैं wazirx कुछ सेवेंटी थ्री कुछ रुपीज़ के। तो यहाँ पर मेकर फीस भी कुछ नहीं है, टेकर फीस भी कुछ नहीं है, लेकिन टी डी एस जा रहा है। तो ये सब मामला मेरा यहाँ पर हो रहा है। उसके बाद मैं अगर स्लाइड टू कन्फर्म करूँ तो ऑर्डर प्लेस हो जाता है, ऑर्डर प्लेस हो जाता है, अभी भी परचेजिंग नहीं हुई है क्योंकि ये लिमिट ऑर्डर ऑप्शन होता है। लिमिट ऑर्डर ऑप्शन के अंदर आपका तुरंत के तुरंत ऑर्डर प्लेस नहीं होता, मतलब तुरंत के तुरंत परचेज नहीं होती। जैसे अभी हमने bitcoin खरीद लिया, यहाँ पर माई ऑर्डर्स पे जाके आप देख सकते हैं ये मेरा ऑर्डर चल रहा है। एक सेकंड, वो ऑर्डर शायद परचेज हो चुका है, पास्ट ऑर्डर बॉट हो गया वो, क्योंकि उस प्राइस पे bitcoin पहुंच गया होगा, सॉरी इथीरियम पहुंच गया होगा। अब अगर मैं फंड्स पे जाऊं तो मेरे पास bitcoin और इथीरियम है और सात रुपए के जो wazirx टोकन है वो यहाँ पर बच जाते हैं, क्योंकि wazirx के साथ ऐसा फंडा है कि वो एक कैलकुलेटेड तरीके से काम करता है। सौ रुपए के मैं चाहूँ तो पूरे सौ रुपए के एकदम से नहीं खरीद सकता, वो एक कैलकुलेशन के साथ करता है और उतने जितने बचते हैं वो उतने हमारे पास I N R में और wazirx में भी सात रुपये के ये छोड़ दिए इसने। तभी मैं सोच रहा था सेवेंटी टू रुपीज़ के कुछ wazirx हैं और इथीरियम खरीदते समय सिक्सटी टू कुछ आसपास हो गया, तो ये इन्होंने यहाँ पर छोड़ दिया है। टी डी एस कटा, वो सब कटा, तो उसमें एक दो रुपये पैसे ही साफ हो गए हैं। तो अब मेरे पास इथीरियम है और bitcoin है। अब अगर मैं इसे सेल करना चाहूँ, एक सेकंड, इसको विड्रॉ नहीं, इसको अगर मैं सेल करना चाहूँ, डिपॉजिट और I N R, अगर हम चाहें तो इसको डिपॉजिट भी कर सकते हैं। मतलब अगर आपके पास बाइनेंस वगैरह है तो उसके अंदर आप इसको ट्रांसफ़र कर सकते हो, डिपॉजिट का ऑप्शन, उसके ऊपर भी आप कहोगे तो पूरी एक डिटेल वीडियो मैं बना दूंगा, ठीक है। क्विक बाय bitcoin, अगर आप सेल करना चाहते हो तो ये प्रोसीजर है, सेल, और यहाँ पर हंड्रेड परसेंट आप लेके प्रीव्यू सेल पे जब आप करते हो तब आपको देखने को मिल जाता है नाइन्टी थ्री कुछ रुपीज़ के आपको bitcoin मिलेंगे। Maker fees, taker fees, T D S ये सब लग लगा के तब आपका bitcoin यहाँ पर सेल हो जाएगा। अगर मैं इसको कंफर्म टू सेल कर दूं तो यहाँ पर मेरा bitcoin कंफर्मली सेल हो जाएगा और मामला फिट हो जाएगा। तो इस तरीके से cryptocurrencies में जो है ये हमें wazirx trading करवाता है, पूरा प्रोसीजर यही है। तो अब अगर आपका कोई भी सवाल है wazirx में ट्रेडिंग से रिलेटेड तो आप ज़रूर उसको कमेंट में डाल दीजिए, मैं आपका सवाल का जवाब आपको जल्द से जल्द देने की कोशिश पूरी करूंगा। और हमारा टेलीग्राम ग्रुप भी हमने नया बनाया है cryptocurrencies में, अगर आप इंटरेस्टेड हैं, आप नॉलेज लेना चाहते हैं या कोई भी समस्या फेस कर रहे हैं cryptocurrency trading exchange से रिलेटेड या कैसा भी सवाल कुछ भी है, तो टेलीग्राम ग्रुप हमारा ज़रूर ज्वाइन कर लीजिए। डिस्क्रिप्शन में मैंने लिंक दे दी है, कोई पैसे नहीं लग रहे, कुछ नहीं लग रहे, आप ज्वाइन कर सकते हैं टेलीग्राम ग्रुप, डिस्क्रिप्शन में लिंक है। बाकी इतना ही था आज की इस वीडियो में। आशा करता हूँ आपको वीडियो से कुछ ना कुछ जरूर वैल्यू मिली। वीडियो को लाइक जरूर कर दीजिए, इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। अपना ध्यान रखिए, मैं मिलता हूँ आपसे अगली वीडियो में।